एक क्वेश्चन पूछा था विश्वज्योति दास ने सेलेट से कि sir what is the best practice to use keywords in ad group, और उनने कुछ पूछा था कि जैसे कि modified match, broad match, exact match और Phrase match. ओके, तो विश्वज्योति दास ने पूछा था कि sir broad match best practice क्या होती है Google ads में, Broad Match यूज करना है या exact match जिसमें हम ब्रैकेट लगा देते हैं, या Phrase match या modified broad match. तो देखिए इसमें ऐसा कुछ बेस्ट प्रैक्टिस जैसा नहीं है, इसमें ऐसा है कि आपको क्या चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लेके चलते हैं exact match. Exact match का मतलब होता है कि जब आप ब्रैकेट लगा देंगे और जब सामने वाला सेम टू सेम वर्ड लिखेगा गूगल पे तभी आपका एड उसको दिखेगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे उन्हीं ने पूछा था कि कार सर्विसेज, अब कार सर्विसेज के ऊपर अगर हम दोनों तरफ ब्रैकेट लगा देते हैं, उसको exact match कर देते हैं, तो जब तक किसी ने सिर्फ कार स्पेस सर्विसेज बस इतना ही लिखा है तो ही आपका उसको ऐड दिखेगा। इसका अपोजिट होता है Broad Match. Broad Match में क्या होगा कि सिर्फ आपने कार सर्विसेज कीवर्ड यूज किया है, लेकिन अगर किसी ने कार रिपेयरिंग या कार सर्विस सेंटर या कार सर्विस प्राइजेस ऐसा कुछ भी सर्च करेगा जिसमें सर्विस वर्ड आ रहा है या सर्विस के जैसे ही मीनिंग वाला कोई और वर्ड आ रहा है, या कार आ रहा है या कार के मीनिंग जैसा कोई और वर्ड आ रहा है, या हो सकता है कि कार या सर्विस में से दोनों में से कोई एक ही वर्ड आ रहा है, तो भी आपका ऐड उसको दिखेगा। अब क्वेश्चन आता है कि सर सही क्या है, इसमें बेस्ट प्रैक्टिस क्या है? तो इसमें बेस्ट प्रैक्टिस वाला क्वेश्चन ये है, आपको सेल्स करना है, ठीक है, सामने वाले का इंटेंशन और आपकी सर्विस जब मैच खाएगी तभी वो क्लिक करेगा और आपको सेल्स मिलेगी। अब फॉर एग्जांपल आपने exact match रखा और आपने आपका ऐड चलाया, और जब आपने आपका ऐड चलाया तो दिन भर में दस क्लिक ही आए। अब क्वेश्चन ये होता है कि सर दस क्लिक क्यों आए? क्योंकि बहुत ही कम लोग ऐसे थे जिनने एग्जैक्टली कार और सर्विस लिखा, इसलिए दस क्लिक आए। तो जब आपको ऐसा लगता है कि आप exact match पे चला रहे हैं तो इंटेंशन तो एकदम करेक्ट है सामने वाले का, हमारी सर्विस भी करेक्ट है, पर बिल्कुल सेम टू सेम सर्च करने वाले लोग कम आए। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शंस कम करना पड़ेगा, तो आप उसको Phrase match पे ले जा सकते हैं। जब आप Phrase match पे ले गए तो आपने देखा कि जब exact match में दस लोगों ने क्लिक किया था या दस लोगों ने सर्च किया था, जब Phrase match में गए हम तो हमने देखा कि सौ लोगों ने सर्च किया और सौ क्लिक हो गए। अब सौ क्लिक के हिसाब से आपका बजट अगर सही है, ठीक है, आपको दिक्कत नहीं हो रही सौ क्लिक होने पर। और दूसरी चीज, वो लोगों ने क्या सर्च किया था और आपका ऐड उनको दिखा, वो आपको सर्च क्वेरी में जाके देखना पड़ेगा। सर्च क्वेरी आई होप आपको पता होगा, सर्च क्वेरी का मतलब ये होता है कि सामने वाले ने एग्जैक्टली क्या लिखा था और आपका उसको ऐड दिखाया गया, यानी कि जिसको भी आपका ऐड दिखाया गया उसने एक्चुअली लिखा क्या था गूगल पे, ठीक है। आप Broad Match सॉरी आप Phrase match चला रहे हैं, अब आपको ये देखना है कि सामने वाले ने क्या लिखा था। अगर सामने वाले ने जो लिखा था वो आपके हिसाब से सही कस्टमर है आपका, तो आप जो है Phrase match पे ठीक हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा गड़बड़ हो रही है, लोग कुछ भी कुछ भी लिख रहे हैं, और फिर भी मेरा ऐड उनको दिखाया जा रहा है, तो आपको वापस रिटर्न आना पड़ेगा अपने exact match पे। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि 90% परसेंटेज लोग तो वही लिख रहे हैं जो मैं चाहता हूं कि वो ढूंढे और मेरी सर्विस या मेरा ऐड उनको दिखे Phrase Match के केस में, तो आप Phrase Match को कंटिन्यू कर सकते हैं। अब तीसरा केस, अगर आपको लगता है कि Phrase Match जब आपने किया तब भी 10-15 ही लोगों को आपका ऐड दिखा, क्योंकि 10-15 ही लोगों ने वैसा कुछ सर्च किया जो आपने अपने कीवर्ड्स में डाला था, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपको थोड़ा सा और ब्रॉड होना पड़ेगा, थोड़े से और ज़्यादा लोगों तक पहुंचना पड़ेगा। ठीक है, जब आपको लगता है कि मेरा ऐड थोड़े और ज़्यादा लोगों को दिखाया जाए तो उसके लिए आपको फिर और ऊपर जाना पड़ेगा Broad Match मॉडिफायर में। और अगर उसमें भी अगर आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है, ज़्यादा लोगों की सर्च क्वेरी नहीं आ रही, वैसे तो ऐसा होगा नहीं, सर्च क्वेरी आने लग जाएगी, लेकिन आपको यहाँ पे ये भी चेक करना है कि सिर्फ ऐसा ही नहीं कि मेरा ऐड दिखने लग जाए, सिर्फ ये भी देखना है कि किन लोगों को मेरा ऐड दिखने लग गया है। अगर फालतू क्वेरी पे मेरा ऐड दिखने लग गया है तो गलत हो जाएगा। ठीक है, तो आपको फालतू क्लिक से बचना है, फालतू इंप्रेशन से बचना है। और अगर फिर से आपको और ज्यादा लोगों को ऐड दिखाना है तो आप Broad Match सेट करें। तो इन शॉर्ट ये है कि जब हम Broad Match सेट करते हैं तो आपका ऐड जो है थोड़ी बहुत भी रिलेवेंसी होती है तो लोगों को ऐड दिखा दिया जाता है, यानी कि ज्यादा लोगों को ऐड दिखाया जाता है। अगर आप exact match सेलेक्ट करते हैं तो एकदम परफेक्टली सेम टू सेम होता है तभी आपका ऐड दिखाया जाता है, यानी कि कम लोगों को दिख पाता है। तो आपको ये देखते रहना कंटिन्यूअस कि आपका ऐड, आपका बजट और आपकी सर्च क्वेरी आपके लिए सेटिस्फैक्टरी है कि नहीं। ठीक है, जैसे कि हमने एक बार ऐड चलाया था जो कि गेट एग्जाम के ऊपर था। गेट एग्जाम जो होती है, जो इंजीनियरिंग वाले बच्चे देते हैं इंजीनियरिंग करके मास्टर्स करने के लिए, ठीक है, जब भी वो गेट एग्जाम चलती थी तो कई शहरों में जो होता है, कई शहरों में कोई सी जगह का नाम होता है गेट, जैसे लाल गेट, ठीक है, या कुंडी वाला गेट, या व्हाटएवर कोई भी जगह है जिसका नाम में आगे पीछे गेट आ रहा है। तो प्रॉब्लम क्या हो रही थी कि जब लोग वो एड्रेस वगैरह सर्च कर रहे थे या लोकेशन सर्च कर रहे थे, जिनको उस एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन उनके वर्ड में गेट था, ठीक है, उनकी सर्च क्वेरी में गेट था और उनको हमारा ऐड दिख जाता था। अब हमारा ऐड देख के वो क्लिक तो नहीं करेंगे क्योंकि वो कोचिंग क्लास तो नहीं ढूंढ रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारे ऐड का इंप्रेशन जो है खराब चला जाता है और गूगल सोचता है कि आपका ऐड जो है लोग पसंद नहीं कर रहे, इसलिए आपको आपका ऐड जो है थोड़ा कॉस्टली भी पड़ने लग जाता है। ठीक है, तो ये थोड़ी चीजें होती है ध्यान देने वाली, इसलिए Broad Match ज्यादा लोगों को दिखाया जाएगा लेकिन क्वेरी कुछ भी हो सकती है, और exact match बिल्कुल लिमिटेड लोगों को दिखाया जाएगा जिनने सेम टू सेम सर्च किया है और क्वेरी जो है एकदम पर्टिकुलर सेम रहेगी। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि क्या सेटिस्फैक्टरी है आपके लिए।